नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही ख़ास जानकारी के बारे में। आप सभी सोचते होंगे कि पापड़ जो आप खाते हैं ये बेहद हल्का होता है और बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता होगा, लेकिन ऐसा सोचना हमारी गलती है। जी हाँ, ये बॉडी में जब जाता है तो पेस्ट बन करके आंतों में चिपक जाता है और इसे सही से डाइजेस्ट होने में तीन से पाँच दिन तक लग जाते हैं। जी हाँ, दिखने में हल्का लगता है ये पापड़, लेकिन आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाने वाला होता है। मैक्स हॉस्पिटल के न्यूट्रिशंस का कहना है एक पापड़ को पचने में तीन से पाँच दिन लग जाते हैं, जबकि हम जो सामान्य आहार खाते हैं वो चार घंटे में ही पच जाता है। दिल, किडनी और हाई ब्लड प्रेशर वाले मरीजों को खास तौर पर पापड़ को अवॉइड करना चाहिए। हालांकि घर में बने पापड़ को खाने में दिक्कत नहीं होती है, ज़्यादातर दिक्कत जो होती है वो बाहर जो आप खाते हैं, बाहर से पापड़ मंगाते हैं रेडीमेड और उसको तल करके खाते हैं, वो नुकसानदायक हो जाता है। हल्का होने के बावजूद जल्दी क्यों डाइजेस्ट नहीं हो पाता है पापड़, ये जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आप कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। दरअसल पापड़ रिफाइंड चीज़ों से, जैसे कि बारीक बेसन, नमक इत्यादि से बना होता है, यानी कि इसमें जो भी मटेरियल लगता है बनने में वो रिफाइंड होता है, इसमें फाइबर जैसी कोई भी चीज़ नहीं होती है, इसीलिए इसे खाने के बाद आंतों पर भारी दबाव पड़ता है। आप सभी जानते हैं कि बेसन हो गया, जो जो भी चिकनी चीज़ें होती हैं वो आंतों को पकड़ती हैं, या बारीक पीसी हुई चीज़ें होती हैं वो आंतों में चिपक जाती हैं। यह बारीक चीज़ों से बना होता है, इसीलिए आंतों में जाने के बाद पाचक रसों के साथ मिलता है और आंतों में पेस्ट के रूप में बन जाता है, यानी कि जम जाता है। इसी कारण से आंतों की पाचन क्षमता घट जाती है, आपका भोजन भी सही ढंग से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। इसके अलावा अब आइए जानते हैं कि ये सेहत को नुकसान कैसे पहुंचाता है, ताकि आप इसको उचित मात्रा में यानी कि थोड़े मात्रा में ही इस्तेमाल करेंगे। बहुत सारे लोगों को क्योंकि इतना टेस्टी होता है पापड़ कि बहुत ज़्यादा पसंद होता है, वो खाना पसंद करते हैं, इसीलिए ये जानना ज़रूरी है इसके नुकसान को, ताकि आप इसे उचित मात्रा में लें। पापड़ बनाते समय इसमें प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं। प्रिजर्वेटिव में सोडियम मिलाया जाता है, इससे पापड़ का स्वाद तो बढ़ जाता है, आपकी जीभ को टेस्ट तो मिल जाता है, लेकिन यह सेहत से जुड़ी समस्याएं पैदा करता है। पापड़ को तलने पर इसमें खासी मात्रा में तेल आ जाता है, सेंक लिया जाए तो इसमें आर्किलेमाइड बनता है जो कि न्यूरोटॉक्सिन है और इसे कार्सिनोजेल भी कहते हैं। इसमें सोडियम बेंजाइड का प्रयोग इसलिए करते हैं ताकि यह लंबे समय तक खराब न हो, इसी कारण से इसे सेंकने पर कैंसर पैदा करने वाले तत्व बनते हैं। एक चपाती के बराबर कैलोरी होती है दो पापड़ में। जी हाँ, दो पापड़ में एक चपाती के बराबर कैलोरी होती है। जो खाना लंबे समय तक आंतों में रहता है वह सड़ने लगता है, जिससे पेट में गैर जरूरी बैक्टीरिया बनने लग जाते हैं।
आंतों की भीतरी परतों को नुकसान होता है, आंतों की बीमारी और एसिड रिफ्लक्स की शिकायत हो सकती है। आंतों की पाचन एवं सोखन क्षमता को ये घटा सकता है। ऐसा आहार दांतों में विटामिन और मिनरल कम कर देता है। जिन्हें शुगर की तकलीफ है और पाचन ठीक नहीं है, उनके लिए यह और परेशानी भरा हो सकता है। इसीलिए पापड़ लजीज तो होता है, लेकिन कम मात्रा में खाना होगा। वो भी ध्यान रखें कि किस चीज़ के साथ किन चीज़ों को खा सकते हैं। अब फाइबर युक्त आहार अगर आप खा रहे हैं, उसके साथ थोड़ा सा पापड़ खा लेंगे तो ये आपके लिए अच्छा है, इसमें कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर आप मान लीजिए कि समोसा खा रहे हैं या फिर कोई भी मैदे से बनी हुई चीज़ खा रहे हैं चिकना, ऊपर से आप पापड़ खाते हैं, तो समझिए कि आप अपने लिए नुकसानदायक चीज़ को यानी कि बीमारियों को बुला रहे हैं अपने पास। इन चीज़ों से बचना चाहिए आपको। डॉक्टरों के अनुसार घर में साबूदाना, दाल, आलू के जो पापड़ पहले बनते थे वो हानिकारक नहीं होते थे, क्योंकि इनमें किसी तरह का प्रिजर्वेटिव नहीं मिलाया जाता था। सभी घरेलू शुद्ध पदार्थों से इन्हें तैयार किया जाता था। आप कभी-कभी पापड़ खाते भी हैं तो घर में बने पापड़ खाइए, इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आजकल बाज़ार में जो भी पापड़ मिलते हैं उनमें ये चीज़ें मिलाई जाती हैं ताकि आपका टेस्ट अच्छा बने, इसके साथ-साथ ये दिखने में भी अच्छा हो, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जितना दिखने में अच्छा होता है और टेस्ट में अच्छा होता है, चीज़ें उतनी बिकती हैं। इसी वजह से जो भी कंपनियां इसे मैन्युफैक्चर करती हैं, बनाती हैं, वो ऐसा करती हैं कि कस्टमर्स को लुभा सकें, लेकिन आपकी सेहत के लिए वो हानिकारक साबित होता है। इसीलिए कोशिश करें कि आप पापड़ खाएं, लेकिन अपने घर में बना हुआ खाएं, ताकि आपको हानि की जगह लाभ पहुंचाए। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।